नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्त ख्याती सेठी मैं उमीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे दोस्तों आप सुन रहे हैं मेरे यानी ख्याती सेठी के साथ कहानियों का पिटारा पोड़कास्ट और आज हम सुनेंगे एक बहुत ही सुन्दर कहानी जिसका शिर्षक है अंगूठी की कीमत तो चलिए सुनते हैं एक नोजवान शिशे अपने गुरु के पास पहुंचा और बोला गुरु जी एक बात समझ नहीं आती आप इतने सा धारन वस्तर क्यूं पहनते हैं इन्हें देखकर लगता ही नहीं कि आप एक ज्यानी व्यक्ति हैं जो सैंकडों शिश्यों को शिक्षित करने का महान कारे करते हैं गुरु जी मुस्कुराए फिर उन्होंने अपनी उंगली से एक अंगूठी निकाली और शिशे को देते हुए बोले मैं तुमारी जिग्यासा अवश्य शांत करूँगा लेकिन पहले तुम मेरा एक छोटा सा काम कर दो इस अंगूठी को लेकर बाजार जाओ और किसी सबजी वाले या ऐसे ही किसी दुकानदार को इसे बेच दो बस इतना ध्यान रहे कि इसके बदले कम से कम सोने की एक अशर्फी जरूर लाना शिशे फोरण उस अंगूठी को लेकर बाजार गया पर थोड़ी देर में अंगूठी वापस लेकर लोट आया क्या हुआ तुम इसे लेकर क्यों लोट आए गुरुजी ने पूछा गुरुजी दरसल मैंने इसे सबजी वाले कीराने वाले और अन्य दुकानदारों को बेचने का प्रयास किया पर कोई भी इसके बदले सोने की एक अशर्फी देने को तयार नहीं हुआ गुरुजी बोले अच्छा कोई बात नहीं अब तुम इसे लेकर किसी जोरी के पास जाओ और इसे बेचने की कोशिश करो शिश्य एक बार फिर अंगूठी लेकर निकल पड़ा पर इस बार भी कुछी देर में वापस आ गया क्या हुआ इस बार भी कोई इसके बदले एक अशर्फी भी देने को तयार नहीं हुआ गुरुजी ने पूछा शिश्य के हावबाव कुछ अजीब लग रहे थे वो घबराते हुए बोला अरे अरे नहीं गुरुजी इस बार में जिस किसी जोरी के पास गया सभी ने ये कहते हुए मुझे लोटा दिया कि यहां के सारे जोरी मिलकर भी इस अनमोल हीरे को नहीं खरीच सकते इसके लिए तो लाखो अशर्फियां भी कम है यही तुमारे प्रशन का उत्तर है गुरुजी बोले जिस परकार उपर से देखने पर इस अनमोल अंगूठी की कीमत का अंदाजा नहीं लगाया जा सकता उसी परकार किसी व्यक्ति के वस्तरों को देख कर उसे आंका नहीं जा सकता व्यक्ति की विशेषता जानने के लिए उसे भीतर से देखना चाहिए भ्रह्मन आवरन तो कोई भी धारन कर सकते हैं लेकिन आत्मा की शुदता और ग्यान का भंडार तो अंदर ही छिपा होता है शिश्य की जिग्यासा शांत हो चुकी थी वैस समझ चुका था कि भारी वेश बुशा से व्यक्ति की सही पहचान नहीं हो सकती जो बात माइने रखती है वो ये कि व्यक्ति भीतर से कैसा है फ्रेंड्स आज के युग में आप क्या पहनते हैं कैसे दिखते हैं इसकी अपनी इन्पोर्टेंस है और कई जगाओं पे फोर इग्जामपल किसी इंटर्व्यू या मीटिंग वगारा में तो इसका कुछ जादा ही महतव है पर ये भी सच है कि सिर्फ कपड़ों से इनसान को जज नहीं किया जा सकता इसलिए हमें कभी भी किसी को सिर्फ इसलिए छोटा नहीं समझना चाहिए क्योंकि उसने अच्छे कपड़े नहीं पहने या किसी को सिर्फ इसलिए बहुत बड़ा नहीं समझना चाहिए क्योंकि वो बहुत अच्छे से ब्रेस्ट अप है इनसान का असली गुंतो उसके भीतर होता है और वही उसे अच्छा या बुरा बनाता है